नितिवचन अध्याय अठाराह जो औरों से अलग हो जाता है, वह अपनी इच्छपूरी करने के लिए ऐसा करता है, और सप्रकार की खरीबुद्धी से बैर करता है, मुर्ख का मन समझ की बातों में नहीं लगता, वह केवल अपने मन की बात प्रगट करना चाहता है, जहां द इंदित काम के साथ नाम नराई होती है, मनुष के मुह के वचन गहराजल वा उमढ़ने वाली नदी वा बुद्धी के सोते है, दुष्ट का पक्ष करना और धर्मी का हकमारना अच्छा नहीं है, मुर्ख बात बढ़ाने से मुकदमा खड़ा करता है, और अपने को मार खान के युग्य दिखाता है, मुर्ख का विनाश उसकी बातों से होता है, और उसके वचन उसके प्रान के लिए फंदे होते हैं, काना फुसी करने वाले के वचन स्वादिश्ट भोजन की नाई पेट में पज जाते हैं, फिर जो काम में आलस करता है, वह खोने वाले का भाई ठ धनी का धन उसकी दुष्टी में गढ़वाला नगर और उचे पर बनी हुई शहर पना है। समझवाले का मान ग्यान प्राप्त करता है और बुद्धिमान ग्यान की बात की खोज में रहते हैं। समझवाले को मनाना दुर्णनगर के लेने से अधीक कठिन होता है और जगडे राजहोन के बेड़ों के समान है। मनुश का पेट मुह की बातों के फल से भरता है और बोलने से जो कुछ प्राप्त होता है उससे वहत्रुपत होता है। जीप के वश में मुरुत्य और जीवन दोनों होते है और जो उसे काम मिलाना जानता है वह उसका फल भोगेगा। जिसने स्त्रीब्याली उसने उत्तमपदार्थ पाया और यहोवा का अनुग्रह उस पर हुआ है।